नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। ये वीडियो कुंभ राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि 101 सालों के बाद 24 जनवरी को पुत्रदा एकादशी है और साल का पहला एकादशी कुंभ राशि वाले जातकों के जिंदगी को संवारने वाला है। मित्रों, मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती है। मनुष्य को कभी धन दौलत की प्राप्ति होती है तो कभी कई प्रकार की संकटें, कई प्रकार की समस्याएं और कई प्रकार की आर्थिक तंगियों का सामना भी मनुष्य को अपने जीवन में दैनिक दिनचर्या में करना पड़ता है। परंतु जब भी कुछ शुभ योगों का निर्माण होता है, जब भी मनुष्य के जीवन में खुशियां आनी होती हैं, भगवान कोई न कोई शुभ संकेत जरूर देते हैं। आपके बार पुत्रदा एकादशी के शुभ अवसर पर कुंभ राशि वाले जातकों के जीवन में अब की बार बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है। इन लोगों के सारे के सारे शत्रुओं को अब सजा मिलने वाली है और कार्य व्यापार से लेकर करियर लव लाइफ तक में आपको बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। आपके सारे के सारे शत्रुओं को, सारे के सारे दुश्मनों को अब सजा मिलने वाली है। मित्रों, लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। साथ में भगवान श्री हरि विष्णु जी को सच्चे दिल से याद करने वाले इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु अवश्य लिखें। तो मित्रों, आपकी बार पुत्रदा एकादशी के मौके पर यानी आपके जीवन में व्यापार व्यवसाय से लेकर आपको कई प्रकार के नए सुझावों की प्राप्ति होंगी। आप नए क्षेत्र में अपनी पहचान बनाने के लिए तैयार रहेंगे। कुंभ राशि के जातकों को अच्छा उद्योग भी प्राप्त होगा। आर्थिक रूप से आप बहुत ही सुरक्षित रहेंगे। संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। बच्चे भी अपने अपने क्षेत्र में अच्छा कर सकते हैं। बच्चों को आप पर और आपको बच्चों पर गर्व होंगे। परिवार का पूर्ण सहयोग भी आपको प्राप्त होने वाला है। परिवार के सदस्यों के साथ आपका स्नेही वातावरण बना रहेंगे। लंबे समय से बीमारियों से जूझ रहे जातकों का आत्मविश्वास भी उनकी बीमारी से पार पाने में आपकी मदद करने वाला है। मित्रों, कुंभ राशि के जातकों के स्वास्थ्य में सुधार आने वाला है। कुंभ राशि के जातकों की आर्थिक योजनाएं भी बहुत ही क्रियान्वित रहने वाली हैं। आपको लाभदायक परिणामों की प्राप्ति होंगी। नौकरी पेशा वाले जातकों को कार्यस्थल पर भी अपने कार्य और कर्तव्य निष्ठा के लिए उचित प्रशंसा और सम्मान की प्राप्ति होंगी। आर्थिक रूप से आपका दिन बहुत ही शुभ रहेगा। लंबी अवधि में भारी लाभ को अर्जित करने के लिए आप किसी नए उद्योग में निवेश कर सकते हैं तथा कार्यक्षेत्र में कुंभ राशि के जातकों को बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। प्रेमियों के लिए समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। मित्रों, कई वर्षों के बाद आया हुआ पुत्रदा एकादशी आपके जीवन में बहुत सारी खुशहाली लाने वाला है तथा कुंभ राशि के जातकों का पारिवारिक जीवन भी काफी खुशहाल रहेगा, बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साहित्य, कला, लेखन, संगीत, फिल्मों जैसे रचनात्मक क्षेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने के अवसर भी मिलेंगे। आकर्षक सौदे भी आपके हाथ लग सकते हैं। आप स्वयं के लिए यह एवं कृति भी अर्जित कर सकोगे। आपका काम और व्यवसाय में आपको सकारात्मक विकास होने वाला है। अगर आप नौकरी, व्यापार, व्यवसाय बदलना चाहते हैं तो आपको सफलता मिलेंगी। आप आध्यात्मिक और धार्मिक गतिविधियों की ओर आकर्षित होंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका खुशहाल रहेगा। बच्चे भी आप पर गर्व कर सकेंगे। अविवाहितों के जीवन में प्रेम का प्रवेश हो सकता है। आपकी सारी की सारी इच्छाएं भी पूरी होंगी। व्यावसायिक संदर्भ में महत्वाकांक्षाई योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप उच्च अध्ययन, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो आप निराश नहीं होंगे। आपकी कामयाबी में वृद्धि होंगी, नए संपर्क स्थापित होंगे। आप प्रभावशाली लोगों से मुलाकात कर सकोगे। और यदि पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई भी मामला उलझा पड़ा है तो आपके सारे के सारे मामले भी आपके पक्ष में तय होने वाला है। परिवार में शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे, उत्सव हो सकता है। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके इनकम के क्षेत्र में वृद्धि होंगी। अचानक से आपको अपने दैनिक जीवन में नई खुशखबरी मिल सकती हैं। आपको स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखने होंगे। आपको अपने जीवन में सफलता मिल सकते हैं। आपके सभी प्रकार की अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपके द्वारा बार बार लगातार किया गया प्रयास आपके लाइफ चेंजिंग साबित हो सकता है। वाहन का उपयोग सावधानी से करें। आपके लिए आने वाला समय बेहद ही आनंददायक रह सकता है। आपको अचानक से नई खुशखबरी मिल सकती हैं। आप अपने क्रोध को नियंत्रण में रखने की कोशिश करें। आपको जीवन में अनेक प्रकार के बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। आपके जीवन में लगातार खुशियों की प्राप्ति होंगी। महंगे खरीदारी कर सकते हैं। समाज में होने वाले बदलाव, आपके जीवन में होने वाले बदलाव आपके लिए बेहद ही आनंददायक रह सकते हैं। आप लोगों पर भगवान भोलेनाथ जी की काफ़ी ज़्यादा प्रसन्नता हासिल होंगी। भगवान भोलेनाथ जी की कृपा से आपको बहुत ही बड़ा धन लाभ हो सकता है। आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आप नई मिसाल को स्थापित करने में कामयाब होंगे। आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। आपके लव लाइफ जिंदगी भर चलती आ रही परेशानी से छुटकारा मिल सकता है। आपके लिए आने वाला समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। किस्मत के साथ आपको अपार धन लाभ हो सकते हैं। अपनों की ओर से आपको बड़ा सहयोग मिल सकता है। पैसों का नया निवेश करने के लिए आपका समय बढ़िया होंगे। नौकरी एवं व्यापार में आपकी स्थितियां आपके अनुकूल होंगी। बिजनेस से जुड़े लोगों के लिए समय बेहद ही समय उत्तम रह सकता है। परिवार में आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होंगी। कार्यक्षेत्र में अच्छे मौके मिल सकते हैं। आपको अपने कार्यक्षेत्र में अच्छी खुशखबरी मिल सकते हैं। पदोन्नति और वेतन की वृद्धि हो सकते हैं, जो आपके लिए काफ़ी शुभ और काफ़ी लाभकारी हो सकते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में अनोखे परिवर्तन हो सकते हैं। आप लोगों की किस्मत भी हीरे मोती की तरह चमकने वाली हैं। आप लोगों का समय बेहद ही उत्तम रह सकता है। ऐसे में शनिदेव जी की कृपा से आपको बहुत ही फायदेमंद अवसर मिल सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे।
आप नई योजनाओं को सफल कर सकते हैं। व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए आप काफ़ी ज़्यादा प्रयास कर सकते हैं। बेरोजगार लोगों को अच्छी नौकरी मिल सकती है। परिवार के लोगों के साथ हँसी खुशी समय व्यतीत करेंगे। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होंगी। स्वास्थ्य भी आपका काफ़ी अच्छा रह सकता है। नौकरी पेशा वाले लोगों को अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। आपको जीवन में लाभ की प्राप्ति होंगी। पैसों का लाभ हो सकता है। आप अपने कारोबार में काफ़ी लंबे समय से लाभ कर सकते हैं। पैसों से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई भी दुख तकलीफों से छुटकारा मिल सकते हैं। बच्चों के तरक्की से आपको खुशी मिलेंगी। माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार आ सकता है। आपके कुंडली में ग्रहों की स्थिति में काफ़ी बदल सकते हैं। आपको समय समय पर होने वाले परिवर्तन भी आपके लिए बेहद ही आनंददायक रहेंगे। पारिवारिक मसलों को भी आप अचानक से यात्राएँ कर सकते हैं। यात्राएँ करना आपके लिए लाभदायक रहेगा। यात्रा करते समय आपका संपर्क ऐसे व्यक्ति से होगा जिससे मिलने के बाद आपके लव लाइफ में काफ़ी खुशियाँ होंगी। आप जीवन में लगातार कोशिश कर सकते हैं। आपको भाग्य का साथ मिल सकता है। आपके जीवन में लगातार आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आप अपने जीवन के तमाम सोई हुई किस्मत को जगाने वाले हैं। आपके लिए आने वाला समय बेहद शुभ और काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाला है। आप अपने कार्य क्षेत्र में आप में मित्रों का पूरा सहयोग मिल सकता है। आय के नए स्रोत खुल सकते हैं, जिनसे कि आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होंगे। ऑफ़िस में आपके बॉस से वाहवाही मिल सकते हैं। आपकी सेहत भी पहले से काफ़ी बेहतर होंगी। आपको शुभ अवसरों की प्राप्ति होंगी। रामनवमी पर भी देवी माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके धनदान में बढ़ोतरी होंगी। आपको ननिहाल पक्ष से कोई शुभ समाचार मिल सकते हैं। आपको अचानक से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं। आप किसी अचानक से समारोह में जाने का मौका भी प्राप्त करोगे। श्री राम जी की कृपा आप पर रहेंगे। इस दौरान कारोबार में ज़बरदस्त मुनाफा हो सकता है। चारों तरफ़ से आपको धनलाभ हो सकते हैं। पारिवारिक जीवन में आने वाली समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। आप अपने जीवन में कई बड़े बदलाव देख सकते हैं। आप अपने जीवन में तेज़ी से प्रगति करते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आप शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ कर सकते हैं। जितना आप अधिक दूसरों की भलाई के बारे में लग जाएँगे, उतनी ही तेज़ी से आप जीवन में प्रगति कर सकते हैं। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत होगा। पारिवारिक विवाद और लड़ाई झगड़ों से दूर रहने की आवश्यकता है। आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा सफलता को हासिल कर सकते हैं। अजब गजब कारनामे करने के मौके मिल सकते हैं और कार्य क्षेत्र में भी काफ़ी सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी। आप काफ़ी ज़्यादा संपर्क साथ कर सकते हैं और जीवन में लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। मित्रों, साईं बाबा की कृपा से आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। आपकी मेहनत में जल्द रंग ला सकते हैं, धन दौलत में आपकी बढ़ोतरी होंगी तथा आप अपने खुशियों में इजाफा कर सकते हैं। बजरंगबली की कृपा से आपके जीवन में अनेक प्रकार से शानदार समय का उपयोग कर सकते हैं। आपके कार्यों में आने वाली विनाशकारी शक्तियों का खात्मा होंगे। आपके जीवन में बजरंगबली की कृपा से जीवन के सारे कष्टों का अंत होने के साथ साथ खुशियों का शुभारंभ होने वाला है। आप लोगों को बजरंगबली की कृपा से हर दुख दर्द, सुख तकलीफें और समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। पवन पुत्र हनुमान जी की कृपा से आपके रास्ते में आने वाली बाधाएँ खत्म हो जाएँगी। आपके भाग्य को चार चाँद लग जाएगा। आपकी बुरी किस्मत भी आपका साथ छोड़ देंगी। आपको हर सफलता, हर काम में सफलता हासिल हो सकते हैं। साईं बाबा की कृपा से आपके जीवन में आपके कुंडली में चल रहे दोष खत्म हो सकते हैं। माता पिता की ओर से आपको ज़मीन, जायदाद में हिस्सा मिल सकता है। जीवन में माता पिता का सुख बना रहेगा।
आपको नौकरी के क्षेत्र में तरक्की के अवसर मिल सकते हैं। आपके जीवन में नई ऊंचाइयों को हासिल करने के मौके मिल सकते हैं। आपकी मेहनत भी बहुत ही जल्द रंग लाने वाली है। धन संबंधित समस्याएँ भी अचानक से हल हो सकती हैं। आपके कुंडली में प्रेम योग बन रहा है। आप अपने जीवन में नए बदलाव कर सकते हैं। आपको अपना सच्चा प्यार ज़रूर मिलेगा। कार्य क्षेत्र और बिज़नेस में सहयोग मिल सकते हैं। आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। लोगों के मेल जोल से आप अपने जीवन में सफल होंगे और काफ़ी सक्रिय हो सकते हैं। आपको करियर में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आप अपने मेहनत के अनुसार सफलता को हासिल कर सकते हैं। मनोरंजन के कार्यों में भी आपकी रुचि हो सकते हैं। आर्थिक स्थितियाँ भी पहले से काफ़ी बेहतर होंगी। आपके दुखों का अंत होगा और साईं बाबा की कृपा से आपके जीवन में आपके किस्मत का साथ मिलने वाला है। आपकी मनोकामनाएँ पूरी होने वाली हैं। आपको अचानक से भारी धन लाभ हो सकता है। घर में धन का आगमन हो सकते हैं। आर्थिक तंगियाँ भी दूर होंगी। आपके काम धंधों में बन रही रुकावटें भी हनुमान जी की कृपा से दूर हो सकती हैं। व्यापार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। आपको लाभ के अवसर मिल सकते हैं। ज़मीन, जायदाद संबंधित मामलों में भी आपको मुनाफा मिल सकता है। बेरोजगार लोगों को अच्छी नौकरी मिल सकती है। प्रेम जीवन में आपको अच्छे नतीजे देखने को मिलेंगे। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होंगी। राजनीतिक के क्षेत्र से जुड़े लोगों को सफलता मिल सकती है। सामाजिक स्थितियों में भी आपका सुधार आ सकता है। आप अपने कामकाज से संतुष्ट होंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। आप अपने जीवन में अनेक प्रकार के बड़े बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। आप अपने जीवन में तेज़ी से प्रगति करते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आपको अनोखे परिवर्तन करने के मौके मिलने के साथ साथ आपको विशेष बड़ी खुशखबरी मिल सकते हैं। आपको खूब धन लाभ हो सकता है। आपके जीवन में कोई नया मोड़ आ सकता है। आपके जीवन में कोई नया प्रवेश कर सकता है। आप अपने व्यापार व्यवसाय को आगे बढ़ाने का प्रयास कर सकते हैं। व्यापार में भी आपको उन्नति हो सकती है। शौर्य और पराक्रम में वृद्धि होंगी। नौकरी पेशा वाले लोगों को तरक्की हासिल होंगी। उच्च अधिकारियों की तरफ़ से आपको अच्छे कामकाजों की तारीफें हो सकती हैं। निजी और अपने कार्य क्षेत्र में भी काफ़ी बेहतर कब कर सकते हैं। आप अपने कामकाजों के सुपरिणामों को प्राप्त कर सकोगे। कार्य क्षेत्र और ऑफ़िस में भी आप अपने भविष्य के प्रति खुद को उत्साहित महसूस कर सकते हैं। नई तकनीकी सीखने के मौके मिल सकते हैं। शेयर बाज़ार निवेश में किए गए पैसे भी अचानक बड़ी मात्रा में आपको लाभ दे सकते हैं। लेन देन और निवेश में आपको किस्मत का साथ मिलेगा। आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं। आपको जीवन में कई प्रकार के दुख तकलीफों और समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। आपको बहुत ही जल्द बड़ी कामयाबी मिल सकती है। समाज में आप अपनी अलग पहचान बनाने में सक्षम हो सकते हैं।